हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है। RRB ALP और Technician 2018 का CBT 1 का मैथ्स का सॉल्यूशन कर रहे हैं, जिसमें 9 से लेके 21 अगस्त तक का सारा शिफ्ट का सॉल्यूशन कंप्लीट हो चुका है। अगर आप लोग ये वीडियो नहीं देखे हैं तो Playlist में जाकर के वीडियो देख सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो आज के क्लास में 29 अगस्त का पहला शिफ्ट का सॉल्यूशन करेंगे। देखिए 22 अगस्त से 28 अगस्त तक कोई एग्जाम नहीं हुआ था, तो शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं। पहला सवाल है, ए और बी एक कार्य को 40 दिन में पूरा कर सकते हैं, बी और सी इसे 30 दिन में, जबकि सी और ए इस कार्य को 24 दिन में पूरा कर सकते हैं। ठीक है, ए बी और सी प्रत्येक अलग अलग इस कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं? देखिए ए और बी मिलके कर सकते हैं 40 दिन में, ठीक है, बी और सी इसको कर सकते हैं 30 दिन में, और सी और ए इसको कर सकते हैं 24 दिन में पूरा। तो टोटल कार्य जो मानेंगे इन तीनों का एलसीएम मानेंगे। एलसीएम कितना होता है? 120 हो रहा है। ठीक है, लेकिन यहाँ जब डबल डबल का बात रहे और सिंगल सिंगल का निकालना हो तो हम लोग इसका दो गुना मानते हैं एलसीएम। ये पिछले भी कई शिफ्टों में इस तरह का सवाल आ चुका है और इसी तरह से सॉल्यूशन किया है ताकि डेसिमल में कैलकुलेशन जाने से बच जाए। ठीक है, डेसिमल में करने से ज़्यादा टाइम लगता है। तो यहाँ पर जब 40 से इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा? 6। तो ए बी का एफिशिएंसी 6 आ गया, बी प्लस सी का कितना आ जाएगा यहाँ से 8 आ जाएगा, और सी ए का कितना आ जाएगा? 10 आ जाएगा। ठीक है, जब इन तीनों को जोड़ेंगे इस तरफ, ठीक है, यहाँ पर बीच में प्लस मान सकते हैं, जब इन तीनों को जोड़ेंगे तो दो बार ए, दो बार बी, दो बार सी आएगा, यानी कहने का मतलब two into A plus B plus C इसको लिख सकते हैं। और कार्य क्षमता को जब जोड़ेंगे तो कितना होगा? 8 से 14 10 24 हो रहा है, तो 2 से इसको कटा देंगे 12 बार में, तो A plus B plus C का टोटल कार्य क्षमता कितना आ गया? 12। अब सबका निकालना है ए बी सी का अलग अलग, तो पहले ए का ही निकालते हैं, कितना आएगा। ए का निकालने के लिए क्या करेंगे, टोटल में से बी प्लस सी माइनस कर देते हैं, तो बी प्लस सी का कार्य क्षमता कितना है? 8, और तीनों का है 12, तो 12 में 8 माइनस करेंगे तो एक आ जाएगा। ठीक है, तो कितना आएगा? 4। ए का हो गया। उसके बाद बी का निकालते हैं। बी का निकालने के लिए क्या करेंगे, सी प्लस ए का कार्य क्षमता टोटल में से माइनस करेंगे, तो 12 में 10 माइनस करेंगे तो कितना आएगा? 2। उसके बाद सी का निकालेंगे। सी का कार्य क्षमता निकालने के लिए ए प्लस बी को माइनस करेंगे ए बी सी में, यानी कि 12 में 6 माइनस करेंगे, ये वाला 6, तो बचेगा 6। तीनों का कार्य क्षमता आ गया। अब तीनों का अलग अलग समय पूछ रहा है, तो टोटल कार्य कितना है? 120 दूना 240। तो पहले ए का निकाल लेते हैं, 240 है टोटल कार्य, इसको ए का एफिशिएंसी है 4, 4 से डिवाइड कर देंगे, ये आ जाएगा 60 दिन। बी का कितना आएगा, फिर 240 में बी का है 2, 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 120 दिन। सी का कितना आएगा, टोटल कार्य है 240 और सी का है 6, 6 से इसको डिवाइड करेंगे तो 40 आएगा। तो 60, 120 और 40 इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
मेरे वर्तमान उम्र का दो तिहाई मेरे चचेरे भाई के उम्र के तीन चौथाई के बराबर है। तीन वर्ष पहले पहले की मेरी उम्र चचेरे भाई की आज के चार वर्ष बाद के उम्र के बराबर होगी। मेरी वर्तमान उम्र क्या है? ठीक है, तो मान लेता हूँ मैं एक ए हूँ, ठीक है, और जो मेरा चचेरा भाई है वो क्या है, बी है, ठीक है। यहाँ पर नाम नहीं है तो कुछ तो मानना पड़ेगा। ये जो मेरे का प्रयोग हुआ इसको ए मान लिए हैं और चचेरे भाई के लिए बी मान लिए। तो क्या कह रहा है, मेरे वर्तमान उम्र का दो तिहाई, दो तिहाई मतलब दो बट्टा तीन, ठीक है, ये बराबर है चचेरे भाई के उम्र के तीन चौथाई, यानी ये जो बी है इसका तीन चौथाई। तो यहाँ से ए और बी का रेशियो आ जाएगा। बी को इस तरफ ले आए, उस तरफ बचा तीन बट्टे चार और दो बट्टा तीन इस तरफ भेजेंगे तो तीन बट्टा दो हो जाएगा, उलट जाएगा। तो ये किलो गुना करके कितना होगा, तीन तिया नौ, इधर हो रहा है चार दूना आठ, यानी ए और बी का कितना अनुपात आ गया, नौ और आठ, ठीक है। तो इसको एक्स के टर्म में हम लोग मान लेते हैं ताकि सॉल्व करने में आसानी हो। तो इसको मान लेंगे नौ एक्स, इसको मान लेंगे आठ एक्स। अब देखिए क्या कह रहा है यहाँ पर, तीन वर्ष पहले की मेरी उम्र, ठीक है, तो मेरी उम्र अभी कितना है, नौ एक्स। तीन वर्ष पहले जाना तो तीन इस पर माइनस करेंगे, ठीक है। अब उसके बाद मेरी उम्र मेरे चचेरे भाई के आज से चार वर्ष बाद का उम्र, तो आज है चचेरा भाई का आठ एक्स, चार वर्ष बाद जाना है तो चार इसमें जोड़ना पड़ेगा। तो इस इसके बाद दोनों का बराबर हो जाता है, तो दोनों को बराबर कर दिए। तो यहाँ से आठ एक्स इस तरफ आएगा तो एक्स बचेगा, इधर चार है, इधर से तीन जाएगा तो सात हो जाएगा। एक्स का मान कितना आ गया, सात। क्या पूछ रहा है, मेरी वर्तमान उम्र क्या है, तो मेरी वर्तमान उम्र कितना है, नौ एक्स है। तो नौ का वैल्यू कितना होगा, एक्स का सात है तो नौ सौ तिरसठ वर्ष हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं। यदि बहुपद पाँच एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस दो के शून्य अल्फा और बीटा है तो उनके व्युत्क्रम का योग क्या होगा, यानी अल्फा और बीटा का व्युत्क्रम का योग। देखिए अल्फा का व्युत्क्रम क्या होगा, एक बट्टा अल्फा, उसके बाद बीटा का एक बट्टा बीटा, इसकी इसी का मान पूछ रहा है तो इसको थोड़ा सा आगे करते हैं। एलसीएम आ जाएगा अल्फा बीटा और इधर क्या हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा, ठीक है। द्विघात समीकरण में अल्फा प्लस बीटा निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, माइनस बी बट्टा ए, और अल्फा बीटा का क्या होता है, सी बट्टा ए, ठीक है। बैठा दिए। देखिए ए ए को यहीं पर काट देते हैं, हम वैल्यू नहीं बैठाएंगे क्योंकि लंबा हो जाएगा, काट दिए। इसके बाद बच गया माइनस बी बट्टा सी, तो माइनस बी है, बी का वैल्यू यहाँ पर देखिए एक्स का जो गुणांक होता है वही बी होता है हमारा, माइनस सात है, तो माइनस तो पहले से माइनस सात आएगा। उसके बाद सी है, सी का वैल्यू कितना है दो, तो दो नीचे आएगा, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि सात बट्टे दो इस सवाल का सही आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं।
एक परीक्षा में परन ने तिरसठ अंक प्राप्त किए जो कि चौरासी अंक प्राप्त करने के बराबर थे। यानी कहने का मतलब तिरसठ पर तिरसठ जो है ये चौरासी परसेंट है, तिरसठ जो है ये चौरासी परसेंट है। तो परीक्षा में कितने अंक थे, फुल मार्क्स पूछ रहा है, तो सौ से इसको गुना करके निकालेंगे। इक्कीस चौके चौरासी, इक्कीस तिया तिरसठ, चार से पच्चीस बार में तीन गुना पच्चीस करेंगे तो पचहत्तर इस सवाल का सही आंसर होगा। आगे देखते हैं। कह रहा चीनी के मूल्य में तीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है, सीता को चीनी की खपत कितने प्रतिशत तक कम कर देनी चाहिए ताकि उसके व्यय में कोई वृद्धि ना हो। ठीक है, देखिए तीस परसेंट का वृद्धि हुआ, इसका फ्रैक्शन कितना होता है तीन बट्टा दस, यानी जब पहले चीनी का मूल्य दस था तो अब तीन का वृद्धि हो गया, यानी कितना हो गया तेरह हो गया। ये प्राइस का रेशियो है। तो कंजम्पशन का रेशियो क्या करना होगा, इसका रिवर्स करना होगा, क्योंकि यहाँ पर जो उसका व्यय है वो बराबर करना होगा। यहाँ पर सवाल में कह रहा है कि उसके व्यय में कोई वृद्धि ना हो, जब वृद्धि नहीं होगा तो इसका जो खपत है उसको उल्टाना पड़ेगा। दस से तेरह है तो यहाँ तेरह से दस करना पड़ेगा। तो यहाँ कितना का कमी है, तीन का कमी है, तीन का कमी है तेरह पर कितना परसेंट होगा, सौ परसेंट से गुना कर देंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ बट्टा तेरह परसेंट। तो इसको डिवाइड करना पड़ेगा, तेरह तेरह दूना छब्बीस, चार हुआ चालीस, तेरह तिया उनचालीस बचा एक बट्टा तेरह, यानी कि तेईस पूर्णांक एक बट्टा तेरह परसेंट। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। ये बोर्ड मास का सवाल है, सिंपल सा, इसको सॉल्व करना है। देखिए पहले यहाँ कर लेते हैं, माइनस दो गुना माइनस एक, ये प्लस दो हो गया, प्लस दो छः में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आठ, यहाँ तक आठ हो गया। फिर अब तीन को आठ से गुना कर देंगे, ये हो गया चौबीस, ये भागा के बाद का सारा क्रिया हो गया चौबीस आया है। अब इधर आइए, इधर देखिए यहाँ मध्यम कोष्टक है, ये कितना हो रहा है आठ तीन ग्यारह दो तेरह, यहाँ से यहाँ तक का माइनस तेरह हो रहा है। अब आगे क्या है, गुना है, तो माइनस तीन गुना माइनस तेरह करना है, तो कुल मिला के कितना होगा उनचालीस होगा प्लस में। अब तिरसठ में उनचालीस माइनस करना है क्योंकि यहाँ पर माइनस लगा हुआ, तो उनचालीस तिरसठ में उनचालीस माइनस करेंगे तो ये कितना आएगा चौबीस आएगा। ठीक है, ये चौबीस आ गया। अब देखिए यहाँ भागा है बीच में, इधर भी चौबीस है इधर भी चौबीस है, तो जब चौबीस से चौबीस को डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा एक। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। एक क्लब में लड़कों और लड़कियों का अनुपात तीन दो है, वहाँ उपस्थित लोगों की कुल संख्या कितनी हो सकती है। देखिए अनुपात कितना है तीन दो है, कुल मिला के कितना हो रहा है तीन दो पाँच, तो यहाँ जो संख्या होगा पाँच के मल्टीपल में होगा, या तो दस होगा, पंद्रह होगा, बीस होगा, या पच्चीस होगा, तीस होगा। ठीक है, तो ऑप्शन में हम लोग देख लेंगे कि कौन सा मल्टीपल पाँच का है, पाँच का मल्टीपल यहाँ पच्चीस है, तो यही इसका सही आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते। निम्नलिखित में से किस भिन्न को इतना में जोड़ने पर तीन प्राप्त होगा। देखिए जो प्राप्त करना है उसी में से इसको माइनस कर दीजिए, तीन माइनस चार बट्टा तीन, हमेशा ऐसा ही करना है। तो ये कितना होगा तीन तिया नौ में से चार गया पाँच, पाँच बट्टे तीन, इस सवाल का सही आंसर है। तो इसको बदलना होगा तीन इक्का तीन, दो बट्टा पाँच, यानी कि एक पूर्णांक दो बट्टा तीन इसका सही आंसर है। ठीक है, नीचे तीन है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं।
एक त्रिभुज का आधार उसके बराबर क्षेत्रफल वाले समांतर चतुर्भुज के आधार का एक तिहाई है, ठीक है। समांतर चतुर्भुज के साथ त्रिभुज की संगत ऊंचाई का अनुपात क्या होगा? एक समांतर चतुर्भुज यहाँ पर बनाते हैं, एक त्रिभुज बनाते हैं, ठीक है। कह रहा जो इसका आधार है ये चतुर्भुज का, इसका एक तिहाई है इसका आधार, तो इसको हम लोग तीन यूनिट मान लेते हैं इसका आधार को, ठीक है। तो त्रिभुज का आधार कितना हो जाएगा, एक यूनिट हो जाएगा, क्योंकि एक तिहाई करना है तो तीन का एक तिहाई एक हो जाएगा, ठीक है। तो इसका ऊंचाई और इसका ऊंचाई का अनुपात निकालना है, तो मान लेते हैं त्रिभुज का जो ऊंचाई है एच वन है और चतुर्भुज का जो ऊंचाई है एच टू है। अब बस यहाँ पर कह रहा है बराबर क्षेत्रफल है तो दोनों का क्षेत्रफल बराबर कर देते हैं। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बट्टा दो गुना आधार, आधार कितना है एक है, एक गुना ऊंचाई कितना है एच वन, ठीक है, बराबर ये इसका चतुर्भुज समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है आधार गुना ऊंचाई, आधार है तीन, ऊंचाई है एच टू, तो यहाँ से एच वन एच टू का रेशियो निकालना है, तो एच वन को रहने देते हैं, एच टू को इस तरफ ले आते हैं, तो उधर बच गया तीन और ये जो दो नीचे वाला उधर जाके गुना हो जाएगा दो, ठीक है, नीचे हो जाएगा एक, तो यहाँ से गुना करेंगे तो तीन दूना छः बट्टा एक, एच वन और एच टू का जो रेशियो आएगा कितना आएगा छः अनुपात एक, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। एक धनात्मक पूर्णांक को एक हज़ार में जोड़ने पर प्राप्त योग इसी संख्या को एक हज़ार से गुना करने पर प्राप्त संख्या से दस दशमलव जीरो छः अधिक है, धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए सवाल में जो है हिंदी के अनुसार अगर बनाएगा तो आंसर नहीं आ पाएगा, अगर इंग्लिश के अनुसार हम लोग बनाते हैं, ये अलग टाइप का सवाल है, तो आंसर आ सकता है। देखिए पहले हिंदी पर इसका समीकरण बनाते हैं। एक संख्या है एक्स जिसको एक हज़ार में जोड़ते हैं, ठीक है, जोड़ने पर प्राप्त संख्या जो है इसी संख्या को एक सौ से गुना करने पर, यानी कि एक सौ गुना एक्स करने पर ये जो प्राप्त होता है ये इससे कितना अधिक है, दस दशमलव जीरो छः अधिक है, ठीक है। लेकिन इसको जब सॉल्व करिएगा तो एक्स का मान नहीं निकल पाएगा, तो हम लोग यहाँ पर इंग्लिश से लेके चलेंगे और बनाएंगे। कह रहा है कि विच व्हेन एडेड टू एक हज़ार, एक पॉजिटिव इंटीजर मान लेते हैं एक्स है, तो एक हज़ार में वो संख्या जो है एक्स पूर्णांक उसको जोड़ देते हैं। Gives a sum which is greater than इतना, यानी दस दशमलव जीरो छः, when it is multiplied by एक सौ, इट इसके लिए प्रयोग हुआ है, ठीक है। जब इसमें एक सौ से गुना करेंगे तो ये जो है उससे ज़्यादा होगा, इस तरह से ग्रेटर देन होगा दस दशमलव जीरो छः गुना जब इसको सौ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से x का वैल्यू निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा, देखिए ये गुना करके कितना हो रहा है, दो जीरो है तो ये हो जाएगा एक हज़ार छः, ये ग्रेटर देन है एक हज़ार प्लस एक्स का। तो x का जो वैल्यू है वो क्या होगा, अगर ये एक हज़ार को उस तरफ भेजेंगे तो वहाँ आएगा माइनस होके छः, यानी x का वैल्यू छः के छः से बड़ा होगा, तो छः से बड़ा पहली संख्या क्या है पूर्णांक, वो है सात। तो इस सवाल का आंसर इस इस अनुसार से सात होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
यदि शक्कर की पैदावार 6000 टन है तो कुल पैदावार कितना है? देखिए शक्कर यहाँ शुगर 80 है, 80 डिग्री है, ये सब डिग्री में सबको जोड़िएगा तो 360 आएगा, ठीक है। तो 6000 जो है ये 80 डिग्री का है, तो टोटल वृत्त जो होता है 360 डिग्री का होता है। तो 360 का निकालना है क्योंकि कुल पैदावार पूछ रहा है, तो 360 से यहाँ पर गुना करना पड़ेगा। तो ये कितना होएगा, देखिए जीरो जीरो काट देते हैं, चार दूना आठ, चार नमा छत्तीस, दो से इसको कटा देंगे तीन हज़ार, तो नौ गुना तीन हज़ार करेंगे तो सत्ताईस हज़ार इस सवाल का सही आंसर आएगा। आगे बढ़ते हैं। दस सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर विमा वाले एक आयत से समान परिमाप वाला एक समचतुर्भुज बनाया गया जिसका एक कोण साठ डिग्री है। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में कितना होगा? देखिए एक आयत है, इसका जो विमाएँ है वो दिया हुआ है, यानी कि दस और छः, तो दस हमारा लंबाई हो जाएगा, छः हमारा चौड़ाई हो जाएगा। और कह रहा है इसका परिमाप जो है समचतुर्भुज के परिमाप के बराबर है, तो इसका परिमाप कितना होगा? दस से सोलह हो रहा तो सोलह दूना बत्तीस, ठीक है। अब ये बत्तीस जो है समचतुर्भुज का परिमाप है, समचतुर्भुज का भुजा परिमाप क्या होता है? फोर ए। तो यहाँ से जो समचतुर्भुज का भुजा आएगा कितना आएगा? आठ आ जाएगा, ठीक है। इसको ऑरली सोच भी सकते हैं कि अगर इतना परिमाप वाला एक समचतुर्भुज है तो समचतुर्भुज में चार भुजा होता है, चार से डिवाइड करेंगे इसको तो आठ आठ आएगा प्रत्येक। यानी इस तरह से एक डायग्राम भी बना लेते हैं क्योंकि बनाना ही पड़ेगा। तब है इसका आठ सेंटीमीटर और कह रहा है कि इसका जो कोण है वो साठ डिग्री है। तो देखिए ये कोण छोटा है, ठीक है, ये बड़ा है, ये अधिक कोण है और ये न्यून कोण है। तो यहाँ साठ डिग्री न्यून कोण है तो ये वाला कोण साठ डिग्री होगा। इस तरह से हम लोग यहाँ पर लगाएंगे और एक विकर्ण खींच देते हैं। देखिए सम चतुर्भुज का सभी भुजा बराबर होता है, ये भी बराबर, ये भी बराबर, सब बराबर है। तो यहाँ साठ डिग्री है तो बाकी जब दोनों भुजा बराबर है तो दोनों कोण भी बराबर होगा, यानी ये भी साठ होगा और ये भी साठ होगा। तो तीनों कोण साठ साठ आया। तो ये जो त्रिभुज है हमारा, इसका नाम देते हैं ए बी सी डी। तो ये जो ए सी डी त्रिभुज है ये एक समबाहु त्रिभुज बन गया है। समबाहु त्रिभुज बन गया तो इसका क्षेत्रफल क्या होता है? Root three by four into A square. तो पूरा चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना है तो इसको क्या करना होगा, दो से गुना भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा root three by four, A का वैल्यू आठ है तो आठ गुना आठ चौंसठ, चौंसठ गुना दो कर देंगे, चार से इसको कटाएंगे सोलह, सोलह गुना दो करेंगे बत्तीस और रूट तीन, यानी कि बत्तीस रूट तीन इस सवाल का सही आंसर है सेंटीमीटर स्क्वायर में, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 250 ग्राम का ऐसा विलयन जिसमें ग्लूकोज की मात्रा पाँच परसेंट हो, तैयार करने के लिए आवश्यक ग्लूकोज की मात्रा कितनी है? पाँच परसेंट ग्लूकोज है तो 250 का पाँच परसेंट निकाल देंगे, यानी एक बट्टा बीस। तो इसको जब डिवाइड करेंगे तो ये साढ़े बारह आएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं।
किसी घन के कोरों की लंबाई का योग एक वर्ग के परिमाप का आधा है, ठीक है। यदि घन का आयतन वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है तो वर्ग की भुजा की लंबाई कितनी होगी। इस तरह का सवाल पिछले शिफ्ट में भी था, कल सॉल्व किए हैं इसमें, ठीक है। तो मान लेते हैं ये जो घन है हमारा, इसका जो किनारा है उसका लंबाई x है और ये जो वर्ग है इसका जो भुजा है वो y है। तो घन के किनारों की लंबाई का योग, घन में कितना किनारा होता है, पिछले क्लास में चर्चा की हम, बारह किनारा होता है। तो इसका जो किनारा का योग हो जाएगा वो हो जाएगा बारह एक्स, ठीक है। घन के किनारों का योग हो जाएगा बारह एक्स। इसका योग वर्ग के परिमाप का आधा है, तो वर्ग का परिमाप कितना हो जाएगा, इसका परिमाप चार गुना भुजा होता है यानी चार वाई हो जाएगा। तो बस अब जो कह रहा है वो इसके अनुसार बैठा देंगे, यानी ये जो किनारों का योग है बारह एक्स, ये वर्ग के परिमाप का आधा है यानी चार वाई का आधा है। दो से भाग करेंगे, दो से कटाएंगे दो बार में, दो से कटाएंगे इसको छः बार में, ठीक है। तो यहाँ पर जो y का वैल्यू आया है कितना आया है, छः एक्स, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अरे यदि घन का आयतन वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है तो घन का आयतन क्या होता है, भुजा का क्यूब करते हैं, तो भुजा माने है x, तो x का क्यूब हो जाएगा, ये घन का आयतन हो गया। ये बराबर है वर्ग के क्षेत्रफल का, वर्ग का भुजा माने है y, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा का स्क्वायर यानी कि y का स्क्वायर, ये है। अब निकालना है हमको वर्ग का भुजा, भुजा है वर्ग का y, तो y वाला को रखना है, x को हटा देना है यहाँ से। तो x को हटाने के लिए क्या करना होगा, यहाँ से x का वैल्यू इस समीकरण में रखना पड़ेगा। तो देखिए इसको एक स्टेप और करते हैं, x का वैल्यू कितना हो जाएगा y बट्टे छः, ठीक, छः इधर आएगा। तो यहाँ से x का वैल्यू ये y बट्टे छः यहाँ पर रखेंगे, तो ये हो जाएगा y क्यूब और छः का क्यूब कितना होगा दो सौ सोलह बराबर वाई स्क्वायर। तो यहाँ से वाई स्क्वायर कट जाएगा, एक वाई बचेगा, y बराबर कितना हो जाएगा दो सौ सोलह उस तरफ जाएगा, तो दो सौ सोलह इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सबसे कम सीटें जीतने वाली पार्टी कौन सी है, ठीक है। देखिए पार्टी डी जो है यही सबसे कम जीता है, सब सिंगल डिजिट में है, एक जो है ग्यारह, तो सब जोड़ेंगे तो सबसे कम होगा, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, एक बिजली का बल्ब बयालीस सौ में खरीदा गया, इसका मूल्य आठ परसेंट प्रति वर्ष की दर से कम होता है, तो एक वर्ष बाद इसका मूल्य कितना होगा। देखिए बयालीस सौ है इसका मूल्य और आठ परसेंट प्रति वर्ष कम होता है, तो इसका आठ परसेंट निकाल के इसमें माइनस कर देंगे, तो बयालीस सौ का आठ परसेंट कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपको आठ दूना सोलह, आठ चौके बत्तीस, एक तैंतीस, तीन सौ छत्तीस। तो तीन सौ छत्तीस इसमें जब माइनस करेंगे तो अड़तीस सौ चौंसठ इसका सही आंसर आएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं।
इसको सॉल्व करना है, पहले इसको कर लेते हैं। सात में से तीन घटा चार, चार, ठीक है, चार से अट्ठाईस को डिवाइड करेंगे सात आएगा। अब सत्तर है माइनस में, सात है प्लस में, तो कितना आ जाएगा माइनस तिरसठ, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। एक 160 मीटर लंबी ट्रेन 740 मीटर लंबे पुल को साढ़े चालीस सेकंड में पार करती है। ट्रेन की गति क्या है? गति निकालना है। और ट्रेन जो डिस्टेंस कवर कर रही है टोटल कितना है, इतना मीटर लंबा पुल है और ट्रेन का लंबाई है इतना, दोनों के योग के बराबर डिस्टेंस ये कवर करेगा साढ़े चालीस सेकंड में। तो दोनों को जोड़ेंगे तो कितना होगा, सात एक आठ, आठ सौ एक नौ सौ, नौ सौ मीटर का डिस्टेंस कवर कर रहा है साढ़े चालीस सेकंड में। तो साढ़े चालीस को हम लोग इक्यासी बट्टा दो लिख सकते हैं, दशमलव को यहीं पर हटा देते हैं, तो इक्यासी बट्टा दो। लेकिन ऑप्शन जो है वो किलोमीटर प्रति घंटा में है सब, ठीक है। तो इसको ये मीटर प्रति सेकंड में आएगा, इसको किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अठारह बट्टा पाँच से गुना भी करना पड़ता है। अब ये दो सबसे नीचे है, इसको यहाँ से हटा के ऊपर लगा देते हैं, ठीक है, बाद में भी करना ही है, अभी लगा दिए। नौ दूना अठारह, नौ नौ इक्यासी, नौ से इसको कटाएंगे एक सौ बार में, ठीक है, पाँच से इसको कटा देते हैं बीस बार में, तो दो गुना दो चार, चार गुना बीस अस्सी, इस सवाल का सही आंसर होगा अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं। चौदह, पैंतीस और छप्पन का एलसीएम कितना होगा? देखिए सबसे बड़ी संख्या को एलसीएम मानेंगे छप्पन, उसके बाद पैंतीस को तोड़ेंगे और पैंतीस का देखेंगे कौन सा जो है छप्पन में है, तो इसको सात गुना पाँच लिख सकते हैं, सात ऑलरेडी छप्पन में है, ठीक है, सात अट्ठे छप्पन होता है, तो बचा हुआ पाँच से इसको गुना करेंगे। देखिए चौदह पूरा का पूरा छप्पन में है, चौदह चौक छप्पन होता है, तो बस यही एलसीएम हो गया, छप्पन पंचे दो सौ अस्सी, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे जिससे बहत्तर को गुना करने पर एक पूर्ण वर्ग प्राप्त होगा, ठीक है। ऑप्शन बहुत छोटा छोटा है तो हम लोग देख लेंगे गुना करके कौन सा वर्ग बन रहा है। बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस ये बन रहा है और ये भी बनेगा, ठीक है, ये बनेगा एक सौ चौवालीस और ये बनेगा पाँच सौ छिहत्तर। तो यहाँ पर क्या रहा है, छोटी से छोटी संख्या, तो एक सौ चौवालीस हम लोग ये जो दो वाला है इसको मानेंगे, ठीक है। नहीं तो अगर नहीं आता है तो आप इस तरह से अभाज्य गुणनखंड निकाल के देख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन का जवाब देना है इस स्टेटमेंट पर, ठीक है। दो स्टेटमेंट है। पहला में कह रहा है, सवाल में क्या कह रहा है, एक्स को दीवार बनाने में कितना समय लगेगा, और पहला है एक्स और वाई दोनों एक साथ मिलकर दीवार को आठ दिन में बना सकते हैं। अच्छा एक बात बताइए, अगर आपको एक सवाल यहाँ से यहाँ तक जोड़ के दे दे, ये स्टेटमेंट दे और लास्ट में बता दे कि एक्स को दीवार बनाने में कितना समय लगेगा, क्या आप सवाल का आंसर निकाल लेंगे? नहीं निकाल पाएंगे, ठीक है, क्योंकि इसमें कुछ लॉजिक ही नहीं निकल पा रहा है। तो ऑप्शन जो लिया है आंसर केवल अकेला एक पर्याप्त है, दो पर्याप्त नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पर देखिए दोनों स्टेटमेंट का जब सहारा लेंगे तो इसका आंसर निकाल पाएंगे। यहाँ पर देखिए एक्स को दीवार बनाने में वाई से पाँच दिन अधिक लगते हैं। मान लीजिए कि वाई अगर ए दिन में बनाता है तो ए एक्स कितना दिन में बनाता होगा, पाँच दिन अधिक है, यानी ए प्लस पाँच दिन में, और दोनों मिल के जो है यानी कि एक्स प्लस वाई मिल के आठ दिन में बनाता है। तो बस इसका इफिशियंसी को बराबर कर देंगे।
एक्स का एफिशिएंसी कितना आ जाएगा, एक बट्टा ए प्लस पाँच, उसके बाद वाई का कितना आएगा, एक बट्टा ए बराबर एक्स वाई दोनों का एक साथ का कितना आ जाएगा, एक बट्टा आठ। इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से ए का मान निकालना बिल्कुल संभव है, ठीक है, जिससे कि हम लोग इसका निकाल सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए, दोनों पर्याप्त है। आगे बढ़ते हैं। देखिए एक रेखाखंड का दो निर्देशांक दिया हुआ है, उसके बाद एक बिंदु इसको तीन एक अनुपात में विभाजित करता है, तो बिंदु का निर्देशांक क्या होगा पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर सेक्शन फार्मूला का यूज होगा, वो क्या होता है, वो होता है M one X two plus M two X one बटा M one plus M two, ठीक है। और वाई निर्देशांक क्या होता है, M one Y two plus M two Y one बटा M one plus M two. M one plus M two दोनों में देना है, और यहाँ पर देखिए रेशियो में भी दोनों में आ रहा है M one M two M one M two, बस एक्स टू एक्स वन और Y Y two Y one ध्यान रखना है। तो ये फॉर्मूला हो गया। अब इसमें वैल्यू रख देंगे, ये देखिए ये है एक्स वन, ये है वाई वन, ठीक है, और ये है एक्स टू और ये है वाई टू, और ये जो तीन है ये एम वन है और एक जो है ये एम टू है। तो एम वन रखना है एक्स टू के साथ, तो एम वन कितना है तीन है और गुना करना है एक्स टू कितना है यहाँ पर देखिए सात, तो तीन गुना सात प्लस देना है। उसके बाद एम टू, एम टू एक है गुना एक्स वन, एक्स वन कितना है यहाँ पर देखिए माइनस पाँच, तो माइनस पाँच इसमें गुना करना है। नीचे M one plus M two करना है, ठीक है, तो यानी कि दोनों को जोड़ के देंगे तीन एक चार, ये हो गया एक। दूसरा क्या होगा, दूसरा एम वन वाई टू करना है, एम वन तीन है और वाई टू कितना है यहाँ पर देखिए माइनस तीन, प्लस करना है M two Y one, M two एक है गुना करना है, वाई वन कितना है यहाँ पर पाँच है, तो पाँच इसमें गुना कर दिए, नीचे दोनों जोड़ के चार देंगे। ये कितना होगा सात या इक्कीस, इधर माइनस पाँच हो रहा है तो इक्कीस में माइनस पाँच करेंगे तो सोलह बचेगा और नीचे चार है। दूसरा कितना होगा माइनस का नौ हो रहा है, इधर प्लस का पाँच हो रहा है, तो ये कुल मिला के माइनस का चार होगा और नीचे चार है, तो इसको कटा देंगे, ये चार चौके सोलह, चार बार में कट गया, तो ये आ गया पहला चार, दूसरा क्या आ गया माइनस एक, तो चार और माइनस एक इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो ये लास्ट सवाल था। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।